हेलो दोस्तों, मेरा नाम अजय है और आज का हमारा टॉपिक है नोटपैड। आज मैं आपको इस वीडियो में नोटपैड के बारे में सारी जानकारी दूंगा, नोटपैड का क्या यूज़ होता है, किस लिए यूज़ करते हैं और उसमें क्या-क्या फंक्शंस हमारे काम करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने सर्च बार में नोटपैड सर्च कर लेते हैं। ये हमारा नोटपैड ओपन हो गया। नोटपैड स्क्रीन के थ्री टाइप्स होते हैं। सबसे पहला होता है हमारा टाइटल बार, जो ये आपका अनटाइटल लिखा हो रहा है आ रहा है। इसको हम जैसे ही किसी नाम से सेव करेंगे अपनी फाइल को, यहाँ पे हमारा टाइटल लिखा हुआ आ जाएगा, वो नाम लिखा हुआ आ जाएगा। तो इसको हम टाइटल बार बोलते हैं। इसके नीचे आएंगे तो हमारा ये है मेन्यू बार। अलग-अलग टाइप की मेन्यूज़ दिए हुए हैं, जैसे फाइल, एडिट, फॉर्मेट, व्यू और हेल्प। तो ये हमारा मेन्यू बार है। और नीचे हमारा आता है स्टेटस बार। ये स्टेटस बार आपको शो कर रहा होगा। स्टेटस बार के जस्ट ऊपर हमारा आता है स्क्रॉल बार। स्क्रॉल बार दो टाइप के होते हैं इसमें, एक होता है हॉरिजॉन्टल और एक होता है वर्टिकल। जैसे ही हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल यूज़ आप करना चाहो, इस तरीके से यहाँ से भी स्क्रॉल करके और यहाँ से भी स्क्रॉल करके ला सकते हैं। जैसे ही आप ये लाइन लिखेंगे उसके बाद ये सारी चीज़ें आपकी अप्लाई होंगी। तो सबसे पहले हम अपने मेन्यू बार में चलते हैं। मेन्यू में सबसे पहले हमारा है फ़ाइल। फ़ाइल के अंदर आप देखेंगे तो न्यू से हम नया पेज ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने कोई पेज खोला हुआ है या किसी और की फ़ाइल खोली हुई है, आप चाहते हैं नया पेज लेना। जैसे मैंने अपने पेज पे थोड़ा सा ही कुछ लिख दिया है, अब मैं चाहता हूँ नया पेज लेने के लिए, तो यहाँ पे आएंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे और इसको ये पूछ रहा है कि आप जो आपने जो चेंजेस किया है आप इसको सेव करना चाहते हैं, मतलब, मतलब मैंने जो भी चीज़ें लिखी हैं उसको सेव करना चाहता हूँ, तो इसको मुझे नहीं करना तो डोंट सेव कर दूंगा, हमारा नया पेज आ गया। इसके बाद है हमारा न्यू विंडो। न्यू विंडो से मतलब है कि आप नोटपैड एक और खुल जाएगा आपका। देखिए जैसे हमारा यहाँ पे एक और नोटपैड खुल के आ गया है। ठीक है, इसको क्लोज़ करते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो हम नोटपैड यूज़ कर रहे हैं ये विंडो टेन में यूज़ कर रहे हैं और हर, आ, सो हर विंडो के लिए अलग-अलग नोटपैड आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कुछ में फंक्शंस आपके कम मिलेंगे, जैसे विंडो सेवन में आपको ये न्यू विंडो वाला फॉर्मेट नहीं मिलेगा, ना ही आपको सेव एज की शॉर्टकट की मिलेगी। तो अलग-अलग जगह पे थोड़ी बहुत चेंजेस होती हैं विंडोज़ के अकॉर्डिंग। तो अब चलते हैं अपने ओपन की तरफ। ओपन में आप अपने नोटपैड की फ़ाइल्स को ओपन कर सकते हैं। ओपन में जाएंगे, जैसे हमने ये फ़ाइल ओपन कर रखी है, इसमें मैंने कर दिया। तो देखिए यहाँ पे हमारा टाइटल आ गया सबसे ऊपर, और यहाँ पे हमारा जो हमने मैटर लिखा है वो मैटर हमारे पास लिखा हुआ आ गया। इसके बाद है हमारा सेव। सेव से पहले हमें अपने नया पेज लेना होगा। जैसे इसमें से हम आते हैं और हम अपना नया पेज ले लेते हैं। अब हम इसके अंदर कोई मैटर लिख देते हैं, जैसे मुझे जो भी चीज़ें लिखनी है इसके अंदर।
जैसे मैंने ये लिख दिया, ठीक है। अब इसको हम सेव करेंगे। सेव, यहाँ पे जो भी हमें टाइटल डालना है वो टाइटल लिख सकते हैं, मतलब जो भी जिस नाम से आपको सेव करना है। मैंने यहाँ पे अजय शर्मा इलेवन के नाम से इस फाइल को सेव कर दिया। अगला है सेव एज। सेव एज होता है जैसे अपने फाइल में आप कोई चेंजेस करना चाहते हैं, उसके बाद उस फाइल को सेव करना है तो हम सेव एज यूज़ करते हैं। तो हम जैसे इसमें थोड़े बहुत चेंजेस कर देते हैं, ये मैंने लिख दिया इसमें एक लाइन और। अब इसको मैं सेव एज करूँगा। सेव एज से क्या होता है, आपकी फ़ाइल एक तो अगर आप नाम चेंज करना चाहते हैं अपने फ़ाइल की तो नाम भी चेंज कर सकते हैं, प्लस आप, आपने जो चेंजेस किया है चेंजेस के साथ अगर आप सेव करेंगे तो सेव एज हम यूज़ करते हैं। सेव एज पे क्लिक करेंगे तो ये हमसे पूछता है कि आप अपने एग्जिस्टिंग फ़ाइल में ही, क्या ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फ़ाइल में ही रिप्लेस करना चाहते हैं चेंजेस को, तो इसको यस कर देंगे तो ये हो जाएगा। इसके बाद है हमारा पेज सेटअप। पेज सेटअप होता है जैसे आप प्रिंट के टाइम पे जो भी पेज के सेटअप करना चाहते हैं। अभी हमारा पेज का साइज़ जो है प्रीव्यू दिख रहा है हमारा इस तरीके से। हम चाहते हैं कि हमारा ए फोर साइज़ ना रहे, हमारा जैसे पेज का साइज़ चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से हम साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। बट जो हम एक्चुअल साइज़ रखते हैं हमेशा प्रिंट के लिए हम ए फोर साइज़ ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि इसमें चारों साइड से मार्जिन हमारा सेट होता है, ठीक है। ये हमारा पोर्ट्रेट है, पोर्ट्रेट होता है हमारा सीधा पेज बिल्कुल, ठीक है, और लैंडस्केप होता है इस तरीके से लेटा हुआ। इसको पोर्ट्रेट करते हैं, अप्लाई करते हैं। अब अगला है हमारा, एक चीज़ ध्यान देना आप कि अगर हमने प्रिंट प्रीव्यू दिया है तो हमारा पेज जो है, पेज में हमें कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। जब हम प्रिंट देंगे तो प्रिंट के टाइम पे हमें वो सारी चीज़ें उसी हिसाब से प्रिंट होके आएंगी जो हमने चेंजेस किया है। तो इसमें आते हैं, अगला है हमारा प्रिंट। प्रिंट से प्रिंट दे सकते हैं। इसके लिए आपके पास प्रिंटर देखिए अटैच होना चाहिए, किसी भी प्रिंटर से आप इसको प्रिंट दे सकते हैं। प्रिंट करेंगे तो यहाँ पे प्रिंट में आपको, आपको सारे पेज करने हैं तो ऑल पे कर लेना, कोई सेलेक्टेड पेज करना है तो सिलेक्शन में चले जाना, और नंबर ऑफ़ पेजेस मतलब आप कितने पेजेस इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से वो भी सेट कर सकते हैं। इसके बाद है हमारा ये फाइल टैब हमारा कंप्लीट हो गया। एग्जिट से हम इससे एग्जिट हो जाएंगे, इससे बाहर चले जाएंगे, ये क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आते हैं एडिट में। एडिट में सबसे पहले अंडू। अंडू होता है एक स्टेप पीछे जाने के लिए, एक स्टेप रिवर्स जाने के लिए। मान लीजिए मैंने ये सेलेक्ट किया, ये हमें गलती से डिलीट हो गया, अब हमें दोबारा एक स्टेप पीछे जाना है, रिवर्स जाना है, तो अंडू पे क्लिक करेंगे दोबारा वो चीज़ें हमें रिवर्स हो जाएंगी। इसके बाद है हमारा कट। कट यूज़ करने के लिए पहले आपको जो भी चीज़ें कट करनी है वो सेलेक्ट करनी है, उसके बाद इसको आप कट करना चाहें तो कट कर सकते हैं। कट हो गया, पेस्ट करना है तो आप कट के बाद पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा आपका। इसके बाद सेम ऐसे ही अगर आपको कॉपी करना है, मान लीजिए मुझे पूरी लाइन को कॉपी कर लेते हैं हम और कहीं पे पेस्ट करना है, जहाँ भी पेस्ट करना है आपको कर्सर वहाँ पे लेके आना है। जैसे मुझे यहाँ पे पेस्ट करना है, यहाँ ले आया और इसको सिंपली मैंने पेस्ट कर दिया। इसके बाद आता है हमारा इसी के अंदर डिलीट। पेस्ट तो हमने कर लिया, डिलीट। डिलीट आप अपने कीबोर्ड से भी यूज़ करते हैं, कीबोर्ड में भी आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप यहाँ से भी मैनुअली डिलीट करना चाहें तो कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा सर्च विद बिंग नहीं करना, इसके अंदर हमें फाइंड। और फाइंड का हम यूज़ करते हैं जैसे कोई भी वर्ड हमारा रिपीटेड आता है या कोई वर्ड हमें ढूंढना है हमारे पैराग्राफ में जो भी हमने लिखा है, तो इसके फाइंड के ज़रिए हम ढूंढ सकते हैं। अब मैं इसमें ढूंढता हूँ कि मैंने बिलो कहाँ पे लिखा हुआ है। ये डाउन जाएगा, अभी ऊपर से नीचे सर्च करेगा, नेक्स्ट करेंगे फाइंड नेक्स्ट तो बिलो पे आ जाएगा हमारा कर्सर, ठीक है। इसके बाद है हमारा, देखिए अगला फाइंड नहीं होगा क्योंकि ये लास्ट एक ही है। तो इसको हम अगर रिप्लेस करना चाहें तो रिप्लेस भी कर सकते हैं। यहाँ पे आएंगे और फाइंड के बाद है फाइंड नेक्स्ट भी हमारा इसी के अंदर कवर हो गया था। फाइंड प्रीवियस यानी पिछला फाइंड करने के लिए, और रिप्लेस से हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं। इसकी जगह कोई दूसरा वर्ड सर्च करना है या दूसरा वर्ड हमें लाना है, जैसे मान लीजिए बिलो की जगह मुझे अब वो कर देते हैं, रिप्लेस कर देंगे इसको। अगर आपको सिंगल रिप्लेस करना है तो सिर्फ सिंगल पे करेंगे, अगर एक से ज़्यादा वर्ड को आपको रिप्लेस करना है तो आप रिप्लेस ऑल का यूज़ करेंगे इसमें। इसके बाद है हमारा गो टू। गो टू का ऑप्शन देखिए अभी हमारा ब्लॉक हुआ है। हम फॉर्मेट में जाके वर्ड रैप को बंद करेंगे तो हमारा गो टू का ऑप्शन हमारा ओपन हो जाएगा। गो टू हम यूज़ करते हैं किसी भी लाइन में डायरेक्ट जाने के लिए। जैसे मान लीजिए ये हमारी लाइन है, इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी यहाँ से। कॉपी करने के बाद इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। दो तीन बार मैंने पेस्ट कर दिया। अब मुझे line number, direct line number five या एट में जाना है, तो लाइन नंबर जैसे मान लीजिए मुझे एट में जाना है तो एट में आएंगे, यहाँ पे हम एट लिखेंगे और जैसे ही एंटर करेंगे हम लाइन नंबर एट में आ जाएंगे। इसके बाद है हमारे पास, इसके बाद है हमारे पास सेलेक्ट करने के बाद देखिए रिप्लेस के बाद गो टू आता है। गो टू में आ, किसी भी पेज पे हम डायरेक्ट जा सकते हैं। जैसे गूगल पे आएंगे, लाइन नंबर एट लिखा मैंने, सर्च किया और देखिए लाइन नंबर एट में हम आ गए, हमारा कर्सर यहाँ पे आ गया। कैसे पता चलेगा? एक लाइन तो ये हो गई, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। इसके बाद है हमारा अगला सेलेक्ट ऑल। सेलेक्ट ऑल से हमारा कंप्लीट पेज सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करके हम चाहे तो इसको कट करना चाहे कट कर सकते हैं, डिलीट करना चाहे डिलीट कर सकते हैं। एडिट खत्म होने के बाद हमारा आता है अगला फॉर्मेट। फॉर्मेट में आएंगे, फॉर्मेट में है वर्ड रैप। देखिए वर्ड रैप हमारा ऑन है। अगर वर्ड रैप हमारा बंद रहेगा तो हम कोई भी टेक्स्ट लिखेंगे वो टेक्स्ट हमारा सिंगल लाइन में ही रिपीट होता रहेगा। देखिए जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए सिंगल लाइन में ही आपका आता रहेगा इस तरीके से, ये नेक्स्ट लाइन में आपका कन्वर्ट नहीं होगा। तो इसके लिए हम वर्ड रैप ऑन करते हैं ताकि जो भी हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है हमारा जहाँ तक विंडो दिखाई दे रहा है, या इस कोने से लेके इस कोने तक, इसके बाद ये नेक्स्ट लाइन में कन्वर्ट हो जाए। तो इसको वर्ड रैप को ऑन करेंगे। वर्ड रैप ऑन करने के बाद अगर अब मैं कोई भी लाइन लिखता हूँ तो वो हमारी अगली लाइन में कन्वर्ट हो जाएगी। जहाँ तक विंडो दिखाई दे रहा है देखिए, इसके बाद हमारी अगली लाइन में कन्वर्ट हो गई है। इसके बाद फॉर्मेट के अंदर हमारा आता है अगला फॉन्ट। यहाँ से हम फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं, साइज़ चेंज कर सकते हैं। इसके लिए हमें कंट्रोल ए से अपने फॉन्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। फॉन्ट सेलेक्ट करने के बाद फॉन्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमारे पास कुछ फॉन्ट के स्टाइल दिए हुए हैं, जो भी हमें ठीक लगता है वो चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सैंपल के तौर पे हमारे दिखाई देगा कि कैसे हमारा चेंज हो रहा है। और यहाँ से साइज़ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं और यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद देखिए हमारा फॉन्ट का स्टाइल जो था वो चेंज हो चुका है। इसके बाद अगला आता है हमारा व्यू। व्यू में जूम इन जूम आउट है, हम पेज को जूम कर सकते हैं। चाहे तो आप कंट्रोल प्लस से भी जूम कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस से आपका जूम हो जाएगा और कंट्रोल माइनस से आपका जूम आउट हो जाएगा। इसके बाद है हमारा व्यू में स्टेटस बार। स्टेटस बार से आप स्टेटस बार इसका ऑन कर सकते हैं। इस तरीके से आपका स्टेटस बार नीचे दिखाई देगा। ये बताएगा हमें हम किस लाइन में हैं और किस कॉलम में हैं। लाइन में देखिए, जिस भी लाइन में जाएंगे लाइन नंबर ट्वेल्व दिखा रहा है और कॉलम नंबर थर्टी टू, मतलब इसके आगे जो है थर्टी टू वर्ड्स के गैप हैं टोटल। तो इसके बाद चलते हैं, हमारा व्यू भी हमारा ख़त्म हो गया। व्यू के बाद हेल्प है। हेल्प में आप व्यू हेल्प पे आएंगे तो कुछ नोटपैड से रिलेटेड ही आपको क्वेश्चंस मिल जाते हैं। आप जा, डायरेक्ट जाके आप गूगल पे इसको सर्च कर सकते हैं चाहे तो। इसके बाद सेंड फीडबैक है, फीडबैक आप दे सकते हैं। अबाउट नोटपैड में आप नोटपैड कौन से विंडो में यूज़ कर रहे हैं ये बता देगा आपका। जैसे मैं यहाँ विंडो टेन यूज़ कर रहा हूँ नोटपैड के लिए। और ये आपका नोटपैड आपका कंप्लीट, मैंने आपको इसकी जानकारी दे दी। अगर इसमें कोई भी डाउट होता है, कोई भी क्वेरी आती है, आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उस क्वेरी को रिजॉल्व करूँगा। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।